Hello everyone, welcome to talk with Abdul YouTube channel. दोस्तों आज की अपडेट है एनपीसीसी की तरफ से और बहुत अच्छी अपडेट है सिविल इंजीनियर्स के लिए। लेकिन दोस्तों अगर आप सिविल इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से बिलोंग नहीं करते तो टेंशन लेने की बात नहीं है, आप हमारी एक्टिव job updates भी देख सकते हो, वहां पर वीडियो अपडेट लेकर आप अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों इसी के साथ आज की वीडियो को शुरू करते हैं, डिटेल में जानते हैं कि कौन सी कौन सी पोजीशंस हैं, कितनी vacancies हैं और कितना इसमें सैलरी वगैरह पैकेज मिलेगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। NPCC national project construction corporation limited. दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि यहां पर मोड ऑफ सिलेक्शन क्या होने वाला है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यहां पर मोड ऑफ सिलेक्शन आपका वॉक इन इंटरव्यू है, यानी कि ऑफलाइन इंटरव्यू आपका होगा। और अगर आप कोलकाता से बिलोंग करते हैं तो डेफिनेटली आपको अप्लाई करना चाहिए, अगर आप सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच से हैं तो, जैसा कि मैंने शुरुआत से बोल दिया। तो वॉक इन इंटरव्यू दोस्तों यहाँ पर रहेगा, एक पर्टिकुलर लोकेशन भी यहाँ पर बता दिया है। और एनपीसीसी कौन से कौन से प्रोजेक्ट में काम कर रही है और आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो कौन से प्रोजेक्ट के अंदर रहने वाली है। NPCC limited, a premier public sector enterprise, is engage in engineering, construction, planning, operation and project management, consultancy in the fields, यानी कि ये सारे विभाग के अंदर आपका रोल होगा। और इसके अलावा बात करें कि जो कंसल्टेंसी है वो कौन से कौन से प्रोजेक्ट के अंदर, कौन से कौन से इंडस्ट्रीज के अंदर है, तो industrial infrastructure, thermal, hydroelectric, tunnelling, railways, highways, surface transport, township etcetera, ये सारे के अंदर दोस्तों और भी यहां पर मेंशन है, उसके अंदर आपका यूटिलाइजेशन हो सकता है। एनपीसीसी को दोस्तों अर्जेंटली 5 लोगों की रिक्वायरमेंट है, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो। NPCC is in urgent need of 5 number of site engineer civil, और कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर यह होगा, परमानेंट बेसिस पर नहीं होगा। On contract basis for a period of 1 year for various construction works in West Bengal and Sikkim under eastern zone Kolkata. कहां पर है ठीक, अब ये आपको कहां पर पहुंचना है दोस्तों, तो आपको यहां पर एड्रेस दिया गया है, zonal manager NPCC limited, three A doctor S N Roy road, Kolkata. यहां पर आपका वॉक इन इंटरव्यू होने जा रहा है और कौन सी डेट को होगा ये सारी चीजें भी आगे आ रही हैं, तो इसको जरा ध्यान से देखिएगा। पोजीशन पोस्ट की बात करें तो जैसा कि हमने बताया 5 साइट इंजीनियर्स की रिक्वायरमेंट है और इन 5 साइट इंजीनियर्स में से अनरिजर्व्ड कैटेगरी की बात करें तो 3 अनरिजर्व्ड कैटेगरी के साइट इंजीनियर्स रिक्वायर्ड है, ओबीसी कैटेगरी का एक और एससी कैटेगरी का एक साइट इंजीनियर रिक्वायर्ड है। आपको कंसोलिडेटेड जो सैलरी मिलने वाली है Per Month बेसिस पर वो रहेगी 33,750। Bachelors in engineering from recognised university और इंस्टीट्यूट, रेगुलर आपका बीई कंप्लीट होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग के अंदर, और पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस नील, यानी कोई भी एक्सपीरियंस नहीं होगा तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों यही सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्योंकि आप कहीं पर भी काम मांगने जाओगे एज ए साइट इंजीनियर तो वो यही पूछेंगे कि भाई आपका एक्सपीरियंस कितना है। और ये जो 5 वैकेंसी है, नंबर ऑफ vacancies कम है, कोई बात नहीं, सैलरी अच्छी है, जो रेगुलर साइट इंजीनियर होता है उसकी 12 से 15 हजार सैलरी होती है, उससे भी अच्छी सैलरी आपको एक साल के लिए मिलने वाली है 33,750। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि पब्लिक सेक्टर कंपनी है, तो आपका एक साल का एक्सपीरियंस यहां पर आपके पोटेंशियल को और आगे बढ़ा देगा, आपके रिज्यूमे को और आगे बढ़ा देगा। तो जितने भी साइट इंजीनियर से खास करके कोलकाता रीजन से बिलोंग करते हैं तो डेफिनेटली उनको अप्लाई करना चाहिए। और एक्सपीरियंस भी यहां पर नहीं मांगा गया है, तो एक साल का एक्सपीरियंस भी मिल जाएगा, सैलरी भी मिल जाएगी और आपकी वैल्यू भी बढ़ जाएंगी एज अ साइट इंजीनियर। ठीक, तो इस हिसाब से दोस्तों जितने भी साइट इंजीनियर अप्लाई कर देना। बात करें दोस्तों यहां पर अलाउंसेस की, तो provident fund 12%, medical allowance of 1250 per month would be paid by the company, वो कंपनी बियर करेंगे। उसके बाद दोस्तों बात करें एज लिमिट की, तो अपर एज लिमिट यहां पर 40 साल है, यानी कि अगर आपकी 40 साल भी एज है ना तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, 40 के नीचे हो तो डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हो। रिजर्वेशन मिलेगा दोस्तों या रिलैक्सेशन मिलेगा S C S T OBC candidate को, जो भी गवर्नमेंट के रूल है वो उसके हिसाब से। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो एनेक्सर बी के हिसाब से या एनेक्सर बी के फॉर्मेट के हिसाब से अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों इस एडवर्टाइजमेंट के रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है, जो भी अपडेट है, वो ऑफिशियल वेबसाइट पर आप देख सकते हो www.npcc.gov.in पर। यही इसकी एक इंपॉर्टेंट वेबसाइट है, यहां पर ही आपको अपडेट मिलेगा, उसके अलावा आपको कहीं पर भी अपडेट नहीं मिलेगा। जैसा कि मैंने दोस्तों शुरुआत में ही बताया कि वॉक इन इंटरव्यू है तो कब होने जा रहा है, ट्वेंटीथ एंड ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को होने जा रहा है 2023 को, from 10 AM onwards and NPCC limited at eastern zone office. ठीक है, जैसा कि आपको यहाँ पर लोकेशन भी बता दिया और यहाँ पर रोड वगैरह का भी प्रॉपर पिन कोड के साथ डिस्क्रिप्शन दिया गया है। ये नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां से भी एड्रेस प्रॉपर तरीके से पढ़ सकते हो। 20 और 21 मार्च को होने जा रहा है सुबह में 10 बजे से। ठीक है, entry of the candidates will be permitted up to 1:30 PM. Walk in interview है, 10 बजे से स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन आप दोपहर के 1:30 बजे तक भी आ, आ सकते हो। 1:30 पीएम तक एंट्री है। उसके बाद दोस्तों अगर आप आते हो, वॉक इन इंटरव्यू 10 बजे से चालू हो जाएगा, लेकिन 1:30 बजे तक परमिटेड है, लेकिन 1:30 बजे के बाद अगर आप आओगे तो परमिटेड नहीं है। तो दोस्तों 1:30 पीएम से पहले पहुंच जाना, और अगर आप 10 बजे पहुंचते तो बहुत अच्छी बात है, आपका जल्दी इंटरव्यू हो जाएगा। उसके अलावा दोस्तों नोटिफिकेशन के अंदर कुछ जनरल गाइडलाइंस है तो वो आप देख सकते हो। लगभग 13 पॉइंट्स इन्होंने मेंशन किए, तो उसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अब यहां पर जैसा कि मैंने शुरुआत में बोला था कि अप्लाई करना है एनेक्सचर बी के फॉर्मेट के हिसाब से, तो एनेक्सचर बी कंप्लीटली स्क्रीन पर विजिबल होगा। जैसा कि आप देख सकते हो यहां पर आपको पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी चिपकाना है, आपका नाम लिखना है और बहुत सारी बेसिक डिटेल्स हैं वो आपको एनेक्सचर बी के हिसाब से भरनी है। काफी लंबा है फॉर्म और अच्छे से इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिए और इसमें जो भी डिटेल्स मांगी गई है या जो भी फोटोग्राफ्स वगैरह लगाना है वो आप लगा दीजिए और रेडी रख लीजिए। 20 और 21 मार्च को आपका इंटरव्यू होने जा रहा है। अच्छी बात है, विदाउट एक्सपीरियंस आपका यहाँ पर इंटरव्यू होने जा रहा है, बहुत अच्छी बात है। आपको इंटरव्यू से भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, भले सिलेक्ट हो या ना हो वो तो बात की बात है, वो आपके इंटरव्यू के ऊपर डिपेंड करेगा, आपके नॉलेज के ऊपर डिपेंड करेगा, वो उनके प्रेफरेंस के ऊपर डिपेंड करेगा। लेकिन अगर आप फ्रेशर भी हो तो भी इंटरव्यू देने जाओ, अगर आप फ्रेशर सिविल साइट इंजीनियर हो, इंटरव्यू देने जाओ, इंटरव्यू से भी आपको बहुत सीखने को मिलेगा कि क्या पूछा जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सिविल इंजीनियर्स के लिए बहुत अच्छी अपडेट थी और इसी के साथ मैं आज की वीडियो को एंड करता हूं। बाकी ब्रांचेस वाले टेंशन ना लें, अपने सिविल इंजीनियर दोस्तों को ये शेयर कर सकते हो और आपके लिए भी हमारी एक्टिव जॉब अपडेट से वहां से भी आप अपनी वीडियोस देख सकते हो, अपडेट ले सकते हो और अप्लाई कर सकते हो। इसी के साथ दोस्तों आज की वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।